हेलो बच्चों, let's read out the question first. Figure represent a glass plate placed vertically on a horizontal table with a beam of unpolarized light falling on the its surface at a polarizing angle of 57 degree with the normal. So यहाँ पर आप देख सकते हैं फिगर में हमें ग्लास प्लेट गिवन है, ठीक है, और ग्लास प्लेट पर ये अनपोलराइज्ड लाइट इस तरीके से फॉल करती है with the incident angle of 57, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। सो बेसिकली यहाँ पर आप देखेंगे तो लाइट क्या कर रही है, रिफ्लेक्ट कर रही है। सो, आगे पढ़ते हैं, the electric vector in the reflected light on the screen S will vibrate with respect to the plane of incident in a, यानी कि यहाँ से जो रिफ्लेक्टेड लाइट है जो कि बेसिकली इस एस से पास हो रही है, एस क्या है यहाँ पर, स्क्रीन है। सो, इस स्क्रीन से ये जो रिफ्लेक्टेड लाइट पास हो रही है वो उसका इलेक्ट्रिक फील्ड का कंपोनेंट वाइब्रेट करेगा। सो वो किस प्लेन में वाइब्रेट करेगा, उस प्लेन का नाम हमें यहाँ पर बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सोल्यूशन से। But before of it's, let's talk about the key concept which we are going to use here for this question. So देखिए, हमने एंगल ऑफ पोलराइजेशन कंसेप्ट के बारे में पढ़ा था from the Brewster's law, right. So यदि कोई रे, ठीक है, let's say if light incident, if light incident, if light incident on on polarizing angle, on polarizing angle, यदि कोई लाइट polarising एंगल पर किसी सरफेस पर इंसिडेंट करती है या फिर हम सिंपली के निकोल प्रिज्म या फिर पोलराइजर पर इंसिडेंट करती है, सो उस टाइम पर हमें क्या मिलता है। सो देखिए, बेसिकली लाइट में many of the plane component होते हैं जो कि हर प्लेन में इस तरीके से वाइब्रेट करते रहते हैं, जैसे कि हमें सिनेरियो इस केस में गिवन है। तो जैसे ही हम इसको एक ये सरफेस पर क्या करते हैं, इंसिडेंट कराते हैं, सो हमें दो कंपोनेंट मिलते हैं। एक हो जाता है ओ रे, जिसे हम ऑर्डिनरी रे भी बोलते हैं, एंड बेसिकली ये आफ्टर पासिंग द पोलराइजर क्या हो जाती है, प्लेन पोलराइज्ड हो जाती है। और सेकंड वाली हो जाती है हमारे पास ई रे, जिसे हम कहते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे, और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे यहाँ पर अनपोलराइज्ड होती है। सो देखिए, इसको हम लिख लेते हैं कि जो ओ रे होंगी आफ्टर पासिंग द पोलराइजर, ये क्या होंगी, प्लेन पोलराइज्ड हो जाती है। ये वाली जो लाइट होती है वो प्लेन पोलराइज्ड हो जाती है। और जो सेकंड हमें और जो हमें ई रे दिख रही है जिसे हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी देख रे कहते हैं, सो बेसिकली ये अनपोलराइज्ड होती है। ये कैसी होती है, अनपोलराइज्ड।
ठीक, और you can say the partially polarised होती है। और ये जो हमें पता चलता है, ये पता चलता है थ्रू आउट द निकोल प्रिज्म के कॉन्सेप्ट से, ठीक है। सो बेसिकली यदि मैं यहाँ पर देखूँ ओरे के बारे में, सो ओरे जो होती है ना वो वाइब्रेट करती है इन परपेंडिकुलर plane, ठीक। वो कहाँ पर वाइब्रेट करती है, यहाँ से हम लिख देते हैं कि जो प्लेन पोलराइज्ड रे है वो क्या करती है, परपेंडिकुलरली, परपेंडिकुलर क्या करती है, वाइब्रेट करते रहती है, परपेंडिकुलर वाइब्रेट। अब देखिए यदि परपेंडिकुलर वाइब्रेट कर रही है, सो बेसिकली ये क्या है, ओरे पोलराइज्ड रे है। अब पोलराइज्ड रे कौन से कंपोनेंट को कंटेन करती है, इलेक्ट्रिक फील्ड के कंपोनेंट करती है, यानी कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कैसे वाइब्रेट हो रहा है, परपेंडिकुलरली वाइब्रेट हो रहा है। अब परपेंडिकुलरली को हम बेसिकली प्लेन के कॉन्सेप्ट में क्या बोलते हैं, vertical plane, यानी कि यहाँ से हम सिंपली बोल सकते हैं कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है या फिर ई फील्ड के जो कंपोनेंट है वो किस प्लेन में वाइब्रेट कर रहा है, vertical plane में। वो किस प्लेन में वाइब्रेट कर रहा है, vertical plane में। And this will be the final answer for our question जो कि हमने सॉल्व किया है by using the concept of polarising angle से। Now let us take the option. So यहाँ से option A will become correct. So this is the required solution. I hope you understood well. Best of luck. Thank you.